हम मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन के बारे में जान रहे थे, जिसमें अभी तक हमने मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन होता क्या है ये जाना और उसकी विशेषताएँ जानी। अब हम देखते हैं कि जो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन, जिसे हम हिंदी में कहते हैं पार्षद सीमा नियम, उसके स्वरूप यानी forms of memorandum of association. ये जो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन की मैं बात कर रही हूँ या पार्षद सीमा नियम की जो मैं बात कर रही हूँ, इसका जो निर्माण होता है वो कंपनी अधिनियम के तहत होता है। ठीक है, अब किसी भी कंपनी की प्रकृति के आधार पर ही उसका मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन या हम कह सकते हैं पार्षद सीमा नियम के स्वरूप को तैयार किया जाता है। अगर हम देखें तो कंपनी अधिनियम की प्रथम अनुसूची की तालिका बी सी डी ई में सीमा नियम के प्रारूप दिए हुए हैं। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये जो सूची है, ये जो तालिका है वो कुछ इस प्रकार होती है। तालिका बी का प्रारूप होता है, उसमें अंशों द्वारा सीमित कंपनी के लिए डिटेल्स होते हैं। उसी तरह हम तालिका सी का प्रारूप देखें तो वहाँ गारंटी द्वारा सीमित कंपनी जिसमें अंश पूंजी ना हो, इस तरीके के होते हैं वो। कम तालिका डी का प्रारूप देखें तो गारंटी द्वारा सीमित कंपनी जिसमें अंश पूंजी होती है, इस तरह के डिटेल्स होते हैं, उनके डिटेल्स होते हैं। और तालिका ई में जो है असीमित कंपनियों के लिए ये डिटेल्स भरे जाते हैं। तो आपने देखा कि इस या इस तरह के फॉर्मेट्स यूज़ होते हैं जो कि एक मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन को फॉर्म करते हैं। और ये किस बेसिस पे होते हैं? ये जो है कंपनी की प्रकृति के आधार पर तय किए जाते हैं। अब इसमें कुछ ध्यान रखने योग्य बातें भी हैं कि जब हम मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन बनाते हैं तो उन को बनाते समय किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। तो जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसमें सबसे बड़ी बात होती है कि मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन या ये क्यों हुआ, इसका बनना क्यों ज़रूरी है, साथ ही साथ और क्या होना चाहिए। मतलब इसमें मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में जो उद्देश्य निहित हैं उसके बारे में चर्चा होती है या उस इस प्रश्न का उत्तर उससे में निहित होता है। साथ ही साथ यह परिच्छेदों को विभाजित तथा उन पर क्रमानुसार नंबर लगा हुआ होना चाहिए। फिर इस पर सदस्यों के नाम, पता, विवरण, व्यवस्था आदि लिखे होने चाहिए। फिर बात आती है नाम के सामने उनके द्वारा क्रय किए गए अंशों की संख्या लिखी होनी चाहिए और फिर कंपनी के निर्माण करने वाले व्यक्तियों के हस्ताक्षर होने चाहिए और अंतिम में प्रत्येक के हस्ताक्षरों को साक्षी द्वारा प्रभावित होना चाहिए। तो बच्चों, कुछ ये ध्यान रखने योग्य बातें होती हैं जो कि एक मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन या हम कह सकते हैं पार्षद सीमा नियम को तैयार करते वक्त ध्यान में रखनी चाहिए। अब हम चर्चा करते हैं पार्षद सीमा नियम के महत्व की। अगर हम पार्षद सीमा नियम को हमने अभी तक जितना जाना है उसके अनुसार पार्षद सीमा नियम क्या होता है कि उसमें उसके उद्देश्यों की चर्चा होती है, है ना, उद्देश्य के चर्चा होती है, साथ ही साथ उसमें जो अधिकार होते हैं उनके बारे में एक विशेष उल्लेख किया जाता है, या हम कह सकते हैं अधिकारों को एक बाउंड्रीज में बांधा जाता है, जिसके अंतर्गत कोई भी कंपनी अगर कोई एक्टिविटी परफॉर्म करती है वैधानिक, है ना, तो वो उन बाउंड्रीज़ को अगर पार करके करती है तो वह अनयूज्ड हो जाएंगी या वो किसी काम की नहीं है कंपनी के लिए, क्योंकि वो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में नहीं थे, ये माना जाएगा। तो आइए अब पार्षद सीमा नियम को महत्व को देखते हैं। तो पहला महत्व इसमें हम देखते हैं, पहला महत्व है कंपनी का आधार। अब जैसे कि हम जानते हैं कि जो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन है वो क्या है, एक कंपनी की आधारशिला है, बेस है, क्योंकि यहाँ पर जो है कंपनी के उद्देश्यों को निश्चित किया जाता है, कंपनी के उद्देश्यों के बारे में डिसीजंस लिए जाते हैं या उनका विवरण दिया होता है कि किन उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए जो है ये कंपनी अग्रसर होगी। साथ ही साथ वे कौन से अधिकार होंगे जो इस कंपनी को दिए जाएंगे इन उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए, और इन अधिकारों का पालन किन बाउंड्रीज़ के अंतर्गत किया जाएगा, ये भी एमओए में जो होता है सुनिश्चित किया जाता है। तो हम कह सकते हैं इस पर कि जो एमओए है, ये मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन है, ये पार्षद सीमा नियम है, ये जो होती है कंपनी की आधारशिला होती है। इस आधारशिला या हम कह सकते हैं एक नींव होती है। जैसे कि आप जानते हैं किसी भी अच्छी इमारत या मजबूत इमारत के लिए उसकी नींव का मजबूत होना बहुत ज़रूरी है। उसी प्रकार जो ये पार्षद सीमा नियम है वो एक नींव की तरह कार्य करता है और उस पर एक कंपनी खड़ी होती है, एक कंपनी की बिल्डिंग हम कह सकते हैं या कंपनी भवन के रूप में खड़ी होती है। चूँकि ये मेमोरेंडम एसोसिएशन या पार्षद सीमा नियम नींव है तो इसका जो है मजबूत होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसी के बेसिस पे कंपनी आगे बढ़ेगी और कंपनी स्टैंड लेगी।
तो एक स्टेटमेंट है जो एम एम शाह सर ने दिया हुआ है, इनके अनुसार यह वास्तव में वह ढांचा है जिस पर कंपनी का ढांचा निर्भर करता है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि एक नींव की तरह कार्य करती है जिस पर कंपनी का भव्य भवन निर्मित होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, दूसरे महत्व की ओर चलते हैं। दूसरा महत्व कहता है कि कार्य क्षेत्र का निर्धारण करना। अब बच्चे देखिए कि इसमें मैंने जैसे आपको स्पष्ट रूप से बताया है कि जो एमओए हैं या पार्श्व सीमा नियम है, इसके अंतर्गत जो है अधिकार, उद्देश्य, इन चीज़ों के बारे में कंप्लीटली मेंशन किया जाता है। मतलब अच्छी तरीके से वह बताया जाता है कि ये कंपनी किन उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए अग्रसर होगी, उनको किस प्रकार के अधिकार दिए जाएंगे। तो हम ये भी कह सकते हैं कि जो पार्षद सीमा नियम है ये एक अधिकार पत्र की तरह कार्य करती है, उन्हें अधिकार पत्र भी कहा जा सकता है, है ना। और ये जो है इन अधिकार पत्रों में यह निर्धारित किया जाता है कि उस कंपनी का कार्यक्षेत्र क्या होगा। मतलब जैसे कि आप सिंपली समझ सकते हैं कि जब कार्यक्षेत्र निर्धारित किया गया है तो ऑटोमेटिकली क्या होता है कि उस कंपनी की बाउंड्रीज़ को डिसाइडेड कर दिया गया है कि कितने एरिया तक ये अपने उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए किस प्रकार की एक्टिविटीज़ को इंक्लूड कर सकते हैं, है ना। अगर इसके बाहर जाकर के कुछ अलग से एक्टिविटीज़ या क्रियाएं करते हैं तो वो व्यर्थ मानी जाएंगी। आइए एक और विद्वान के द्वारा दिए गए स्टेटमेंट को जानते हैं और इसे, इस पॉइंट को अच्छे तरीके से समझने की कोशिश करते हैं, जो कि दिया हुआ है प्रोफेसर रमैया के द्वारा। उनके अनुसार सीमा नियम का वह क्षेत्र है जिसके बाहर कोई भी कार्य नहीं कर सकता। जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये जो कार्यक्षेत्र है, ये जो हम एमओए में कार्यक्षेत्र का निर्धारण होता है, ये उसका महत्व बता रहे हैं। तो बेसिकली होता क्या है कि ये उसके अधिकारों को एक बाउंड्रीज से या चारों तरफ से घिराव कर देता है और उसी के अंदर ही उस कंपनी के एम्प्लॉयज़ को, उनके प्रबंधकों को, उनके स्वामियों को किसी भी तरीके के कार्य करना पड़ता है या क्रियाएं करनी पड़ती हैं। इसके अलावा अगर वो कोई क्रियाएं करते हैं या कोई कार्य करते हैं, मतलब जो कि कंपनी से जुड़ी हुई हो, यहाँ पे कोई भी कार्य जो कंपनी से जुड़ा होगा, वैधानिक होगा, उन्हीं की चर्चा कर रहे हैं हम। तो ऐसे कार्य जो कंपनी से जुड़े हैं, वैधानिक हैं, लेकिन उनके एमओए में इसके बारे में चर्चा नहीं हुई है, तो वो कार्य क्या हो जाएंगे, व्यर्थ हो जाएंगे। आगे चलते हैं और देखते हैं कि कंपनी के अधिकारों का स्रोत क्या है।
अब कंपनी जो होती है वचनबद्ध होती है, ठीक है। कंपनी कैसे वचनबद्ध होती है? एमओए जैसे ही बनता है, मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन की बात कर रहे हैं, उसमें सारे अधिकार तथा सारे उद्देश्य उसमें लिखित में होते हैं। अब कंपनी क्या हुई, उस मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन से वचनबद्ध हो गई। अब जो भी अधिकार प्राप्त होंगे उस कंपनी को, वो किसके माध्यम से प्राप्त होंगे? वो जो है पार्षद सीमा नियम या मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन के तहत ही उसे प्राप्त होंगे। अब हमें कोई चीज़ कहीं से प्राप्त हो रही है तो हमारा स्रोत है ना, जैसे आप कहते हैं कि पानी कहाँ कहाँ से मिलता है, जलाशय से मिलता है, कुओं से मिलता है, बारिश का पानी भी आता है, तालाब से मिलता है, नदियों से मिलता है, तो ये सब स्रोत हैं। उसी तरह अगर हम बात कर रहे हैं कि कंपनी के अधिकारों की, तो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन जो होता है कंपनी के लिए उनके अधिकारों का स्रोत होता है। आइए एक और विद्वान हैं, हम उनके दिए गए स्टेटमेंट को जानते हैं, वो क्या कहते हैं इस मुद्दे पर। न्यायाधीश चार्ल्स वर्थ के अनुसार मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन या पार्षद सीमा नियम कंपनी का अधिकार पत्र है जो उसकी शक्तियों की सीमाओं को परिभाषित करता है। जैसे कि मैंने आपसे स्पष्ट रूप में बताया कि ये क्या करते हैं कि कंपनी को अधिकार तो देते हैं, उनको शक्तियाँ तो देंगे, लेकिन उनकी शक्तियों को बाउंड्रीज में घेर देंगे या उनकी सीमाओं को क्या कर देंगे, परिभाषित करेंगे। आगे बढ़ते हैं और अगले हम महत्व की ओर चलते हैं। अगला महत्व कहता है कंपनी का पथ प्रदर्शक। अब कंपनी का पथ प्रदर्शक जो है वो पार्षद सीमा नियम कैसे हुआ? क्योंकि ये बट ऑब्वियस है जो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन जिसमें कि कंपनी के उद्देश्य दिए हैं, कंपनी को किस प्रकार के अधिकार दिए जाएँगे कि वो अपने एक्टिविटीज़ को परफॉर्म करें, ये सारी चीज़ें हैं, तो वो कंपनी का पथ प्रदर्शक हुआ, क्योंकि उसी की मदद से जो होगा कि कंपनी के अलग-अलग लेवल पे कार्यों को किया जाएगा। और ये जो होती है मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन या पार्षद सीमा नियम, ये क्या करती हैं, जो कंपनी में निहित लोग हैं उनको कार्यों को करने के लिए प्रेरित करती है। इसे हम ये भी कह सकते हैं कि जो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन है कंपनी के कार्यक्षेत्र, अधिकार, उद्देश्यों तथा उसकी पूंजी तथा सदस्यों के दायित्व को उनकी जानकारी देते हैं। मतलब क्या होता है, स्पष्ट सब शब्दों में और सिंपल शब्दों में अगर हम समझें तो जो ये मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन होते हैं किसी भी कंपनी के, तो उस कंपनी के साथ जितने लोग जुड़े हुए हैं किसी न किसी उद्देश्य से, ठीक है, चाहे वो अंशधारी हो, ऋणधारी हो, जो भी लोग हो, बैंकर्स हों, वो क्या करते हैं, या उस कंपनी के सदस्य हों, वो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन से अपने दायित्वों के बारे में, अपने अधिकारों के बारे में वो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन के तहत जान सकते हैं कि उनको कितने अधिकार प्राप्त हैं, उन पर किन-किन तरह की लाइबिलिटीज़ यानी दायित्व हैं और इस कंपनी के उद्देश्य क्या हैं, इस कंपनी के एमओए मतलब मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन को जो तैयार किया गया है उसके अनुसार इसका अधिकार क्षेत्र क्या कहाँ तक है और इन अधिकारों को किस तरीके से उपयोग में लाया जा सकता है और किन क्रियाओं को इन अधिकारों के अंतर्गत उपयोग में लाया जा सकता है। इसमें हम एक और विद्वान हैं, उनकी एक स्टेटमेंट आता है, उनकी चर्चा करते हैं कि वो क्या कहते हैं। लॉर्ड मैकमिलन, इन्होंने बताया है कि पार्षद सीमा नियम का कार्य एक कंपनी के साथ व्यवहार करने वाले अंशधारियों, लेनदारों तथा अन्य व्यक्तियों को इस योग्य बनाना है कि कंपनी के कार्यक्षेत्रों को जान सके। जैसे कि मैंने आपको अभी समझाया कि जितने भी लोग इस कंपनी से जुड़े होते हैं उन सभी व्यक्तियों को क्या करना है कि कंपनी के कार्यक्षेत्र के बारे में इन्फॉर्म करना है या उनको इस योग्य बनाना है कि वो कंपनी के कार्यक्षेत्र के बारे में जान सके। आगे बढ़ते हैं और अगला जो है महत्व जानते हैं। अगला महत्व है विनियोजकों की सुरक्षा। अब क्योंकि क्या होता है, मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन या पार्षद सीमा नियम एक बार बन गया तो वो अपरिवर्तनीय होता है, ठीक है। अब जो व्यक्ति इसमें विनियोग कर रहे हैं, मतलब जिन कंपनियों में विनियोग कर रहे हैं, वो क्या करते हैं, मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन से एक बार होके जाते हैं या उसको पढ़ते हैं। तो जब उस कंपनी के मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन को वो जान लेते हैं, तब वो क्या करते हैं, उस कंपनी का स्कोप, मतलब वो कहाँ तक विकसित हो सकती है, साथ ही उसमें आने वाले हानि या जोखिम तथा होने वाले लाभ का वो अनुमान लगा लेते हैं, ठीक है। तो इस अनुमान के तहत वो क्या करते हैं, फिर ये विनियोजक या हम इन्वेस्टर्स कह सकते हैं, ये उस कंपनी में क्या करते हैं, विनियोग करते हैं, ये इन्वेस्ट करते हैं। और चूँकि इनको पता चल जाता है कि इन्हें कितना जोखिम उठाना पड़ेगा, तो वो उसी बेसिस पे या उसी बेसिस पे मतलब वो उतना ही करते हैं जितना कि वह आगे चल कर के जोखिम उठा सके, या उतना ही इन्वेस्ट करते हैं जो कि आगे चल के वो बियर कर सकें या जिसका वो जोखिम उठा सकें। तो ये है विनियोजकों की सुरक्षा। इसी तरह हम अगले महत्व को देखें तो ऋणदाताओं की सुरक्षा। इसी प्रकार जैसे कि विनियोजकों को सुरक्षा मिली है, क्योंकि एमओए के जो उद्देश्य होते हैं वो अपरिवर्तनीय होते हैं, तो इस स्थिति में भी क्या होगा कि एमओए के उद्देश्य तो अपरिवर्तनीय हैं, तो जो ऋणदाता होते हैं, चाहे वो एक इंडिविजुअल हो या कोई दूसरी कंपनी हो या बैंक हो, उनको पता होता है कि इसका स्कोप कहाँ तक है और कहाँ तक जोखिम बियर करना पड़ सकता है। तो उस एमओए को जानने के बाद, पढ़ने के बाद क्या होता है, जो ऋणदाता होते हैं वो क्या करते हैं, उस कंपनी पर विश्वास करते हैं या ट्रस्ट करते हैं और उसके बाद उस कंपनी को अगर ऋण की आवश्यकता है तो वो ऋण देते हैं। और वो जानते हैं कि ऋण देने के पश्चात भी क्या होगा, वो अपने आप को असुरक्षित नहीं महसूस करते बल्कि सुरक्षित महसूस करते हैं, क्योंकि उन्होंने ऋण देने से पहले जो पार्षद सीमा नियम है या मेमोरेंडम है ऑफ एसोसिएशन है उसको अच्छे से जान लिया था कंपनी की। तो इस तरीके से विनियोजकों की सुरक्षा के साथ साथ हमने जाना है कि ऋणदाताओं की भी सुरक्षा होती है। फिर अंतिम आता है राष्ट्रहित का पोषक। अब जब भी क्या होता है, कंपनी कोई रजिस्टर होती है या अस्तित्व में आती है तो उसको तभी रजिस्टर किया जाता है जब उसमें कोई राष्ट्रहित दिखता है। किसी भी कंपनी के मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में अगर इस तरह की बातें सामने आती हैं कि उसमें राष्ट्रहित नहीं दिख रहा है तो उसको रजिस्टर नहीं किया जाता है। तो ये भी एक प्रायोरिटी है, प्राथमिकता दी जाती है कि कंपनी के मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में राष्ट्रहित की बात होनी चाहिए। तो बच्चों इस तरीके से जो हमने इतने महत्वों को जाना, इससे स्पष्ट होता है कि जो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन है वो एक बहुत ही इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट होता है किसी भी कंपनी के लिए। वो एक कंपनी की आधारशिला होता है जो कि एक नींव की तरह काम करता है और उस पर कंपनी का भव्य भवन निर्मित होता है। और अगर इसे हम अच्छे भाषा में समझें तो जो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन होता है उसमें उद्देश्यों के बारे में वर्णित होता है, साथ ही साथ अधिकार भी दिए जाते हैं और साथ ही साथ इन अधिकारों का सीमानयन कर दिया जाता है या इनकी सीमाओं को परिभाषित किया जाता है। एक और हम विद्वान हैं, उनके दिए गए स्टेटमेंट के बारे में चर्चा करते हैं कि उन्होंने किस तरीके से जो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन है या पार्षद सीमा नियम है उसको समझा है या उनके बारे में बताया है। सर लॉर्ड मैकमिलन के अनुसार सीमा नियम अंशधारियों, ऋणदाताओं तथा कंपनी के साथ व्यवहार करने वाले लोगों को कंपनी के अधिकार क्षेत्र के बारे में बताता है, जिसके आधार पर वे कंपनी के साथ भरोसे के साथ व्यवहार कर सकते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, इसमें ट्रस्ट वाली बात होती है। ये ट्रस्ट वाली बात हमने कहाँ करी? दो जगह करी। हमने करी विनियोजकों की सुरक्षा में भी करी और साथ ही साथ हमने ऋणदाताओं की सुरक्षा में भी करी। और हमने ये भी जाना कि जो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन है वो अधिकार क्षेत्र के बारे में अपने से जुड़े लोगों को बताता है। ये बात हमने कहाँ करी?
कंपनी के अधिकार स्रोत में करी। वहाँ पर हमने कंपनी के पथ प्रदर्शक जब पॉइंट देखा उसमें जाना कि इससे रिलेटेड जितने भी लोग हैं वो एमओए को पढ़ते हैं और उसके बाद जानते हैं कि उनको कहाँ तक अधिकार प्राप्त हुए हैं। तो अगर हम निष्कर्ष निकालें तो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन या पार्षद सीमा नियम जो है वो एक प्रकार का इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट है जो अपने से रिलेटेड जितने भी यानी उस कंपनी से जुड़े हुए जितने भी लोग होते हैं उनको इस प्रकार योग्य बनाता है कि वह अपनी कार्य क्षेत्र को जाने, अपने अधिकारों की सीमाओं को जाने, साथ ही साथ कंपनी के साथ व्यापार करने में या विनियोग करने में तथा कंपनी को ऋण देने में अपने आप को सुरक्षित महसूस करें और कंपनी का उन पर जो ट्रस्ट है या विश्वास है वो हमेशा बना रहे। तो इस तरीके से हमने पार्षद सीमा नियम के महत्व को जाना।